मैंने मिथुन लग्न के पांचवें भाव में सूर्य को नीच का तथा शनि को अस्त उच्च का माना है। इस स्थिति के बारे में आप क्या कह सकते हैं? मिथुन लग्न के लिए पांचवें भाव में सूर्य का नीच का तथा शनि का अस्त उच्च का होना ऊर्जाओं का अनूठा मिश्रण लाता है। पांचवां भाव रचनात्मकता, बुद्धि, संतान तथा सट्टेबाजी का प्रतिनिधित्व करता है तथा ये ग्रह आपके जीवन में इन क्षेत्रों को कैसे प्रभावित करते हैं, इस पर प्रभाव डालते हैं। पांचवें भाव में सूर्य का नीच का होना आत्म अभिव्यक्ति तथा आत्मविश्वास के साथ संघर्ष पैदा कर सकता है, विशेष रूप से नेतृत्व तथा रचनात्मकता के मामलों में। आप खुद को कमतर आंक सकते हैं या खुद को मुखर करने में चुनौतियों का सामना कर सकते हैं। हालांकि पांचवें भाव में सूर्य का बुद्धिमत्ता से संबंध ये भी दर्शाता है कि असफलताओं के बावजूद आप दृढ़ता के माध्यम से चमकने की क्षमता रखते हैं। उच्च का शनि अस्त होने के बावजूद संरचना, अनुशासन तथा जिम्मेदारी लाता है। शनि के अस्त होने से निराशा हो सकती है, शनि के सकारात्मक गुणों को दबा सकता है, लेकिन चूंकि यह उच्च का है, इसलिए शनि आपको कड़ी मेहनत से अर्जित सफलता का आशीर्वाद दे सकता है, खासकर शिक्षा, सट्टेबाजी और दीर्घकालिक निवेश के क्षेत्र में। शनि का प्रभाव आपको अपने दृष्टिकोण में अत्यधिक व्यवस्थित भी बना सकता है, जिससे आपको अनुशासन और लचीलेपन के माध्यम से सफल होने की क्षमता मिलती है। कृपया अधिक जानकारी के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब करें।